Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, चैप्टर 9 है और इस चैप्टर का नाम है Abhimanyu-Vadh. तो इसके लिए काफ़ी सारा कमेंट मिल रहा था। इस चैप्टर को मैं जल्दी बना नहीं पा रहा था, लेकिन आज ये कंप्लीट हो जाएगा। अभिमन्यु का नाम महाभारत के युद्ध में सदा यादगार रहेगा। वह अर्जुन और उत्तरा का पुत्र था। मात्र 16 साल का यह वीर बालक अपने युद्ध कौशल से कौरव दल के सभी महारथियों को विचलित कर दिया था। किसी एक के लिए अभिमन्यु का सामना करना बहुत ही मुश्किल था, इसीलिए 7 महारथियों ने एक साथ मिलकर एक निहत्थे बालक का वध कर दिया और यह एक अन्यायपूर्ण युद्ध था। फिर भी अभिमन्यु उन लोगों के साथ लड़ता रहा और अंततः वीर गति को प्राप्त हुआ। इससे संबंधित यह चैप्टर दिया हुआ है, तो आइए हम लोग पढ़कर देखते हैं इसको। महाभारत के 12वें दिन के युद्ध के बाद दुर्योधन बहुत उदास था। उसने दुखी होकर आचार्य द्रोण से कहा, आचार्य, हमारी बहुत बड़ी सेना नष्ट हो चुकी है। पांडव बहुत उग्र और प्रबल हो रहे हैं। युधिष्ठिर को पकड़ने की आपकी प्रतिज्ञा भी पूरी नहीं हुई। पांडवों के प्रति आपका स्नेह है, नहीं तो युधिष्ठिर को पकड़ लेना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं। 12वें दिन की बात कर रहा है, तो महाभारत का युद्ध 18 दिन चला था। तो दुर्योधन आचार्य द्रोण से कह रहा है कि हमारी बहुत बड़ी सेना नष्ट हो चुकी है और पांडव काफ़ी उग्र हैं, प्रबल हैं, और आपने प्रतिज्ञा भी किया था युधिष्ठिर को पकड़ने के लिए, लेकिन आप प्रतिज्ञा को पूरी नहीं कर पाए। पांडव के प्रति आपका स्नेह है जिसके कारण आप उसको नहीं पकड़े, नहीं तो आपके लिए यह कोई बड़ी बात नहीं है युधिष्ठिर को पकड़ना। दुर्योधन की बात सुनकर द्रोणाचार्य क्षोभ से भर उठे। उनको दुख हुआ उनकी बातों को सुनकर। उन्होंने कहा, महाराज, कल हम चक्रव्यूह की रचना करेंगे। यदि अर्जुन को दूर ले जाया जाए तो हम युधिष्ठिर को पकड़ने में अवश्य सफल होंगे। चक्रव्यूह का युद्ध केवल अर्जुन को ज्ञात है। आचार्य द्रोण ने दुर्योधन को बतलाया कि कल हम लोग चक्रव्यूह की रचना करेंगे और उसका भेदन सिर्फ अर्जुन को आता है। चक्रव्यूह को भेदना सिर्फ अर्जुन जानता है और कोई भी नहीं जानता। तो अर्जुन को अगर यहाँ से किसी तरह दूर कर दिया जाए तो युधिष्ठिर आसानी से पकड़ा जाएगा। पूर्व योजना के अनुसार अगले दिन युद्ध प्रारंभ होते ही त्रिगर्तों और संस्पतकों ने अर्जुन को ललकारा। पूर्व योजना मतलब पहले से यह सब तय था कि इस तरह से करना है। चक्रव्यूह की रचना जब हो गया तो अर्जुन को त्रिगर्तों और संस्पतकों ने उसको ललकारा और उसके पीछे अर्जुन चला गया। अर्जुन उनका पीछा करते हुए बहुत दूर चले गए, जो कि वो लोग चाहते थे कि इसको किसी तरह से यहाँ से दूर ले जाया जाए। उसी समय कौरवों ने धर्मराज युधिष्ठिर को चक्रव्यूह के युद्ध का चुनौती भरा संदेश भेज दिया। संदेश पाकर युधिष्ठिर चिंतित हो उठे।
और जब देखा कि अर्जुन रणभूमि से बाहर चला गया है, तब वैसे समय में चक्रव्यूह की रचना जो किए थे उसका चुनौतीपूर्ण युद्ध करने के लिए संदेश भेजा गया। युधिष्ठिर चिंतित हो गए क्योंकि वो चक्रव्यूह भेदना नहीं जानते थे। इसी समय अभिमन्यु ने आकर धर्मराज को प्रणाम किया और उनकी चिंता का कारण पूछा। युधिष्ठिर द्वारा चक्रव्यूह के संबंध में बताने पर उसने कहा, उसी समय अभिमन्यु आता है और चेहरे से पता चल जाता है कि वे किसी चिंता में चिंताग्रस्त हैं। तो उन्होंने पूछा कि क्या बात है, चिंता आपके चेहरे से क्यों झलक रहा है? तो वो बतलाएं कि चक्रव्यूह की रचना किया गया है कौरव दल की तरफ से और उसको भेदना है और सिर्फ वो अर्जुन जानता है और कोई नहीं जानता। तो इस पर अभिमन्यु बतलाते हैं कि ताऊ जी, जब मैं माँ के गर्भ में था तब एक दिन पिताजी ने चक्रव्यूह युद्ध के बारे में माँ को बताया था। जब यहाँ पे देखिए कितना ये मिरेकल चीज़ है कि जब वह गर्भ में था, माँ के पेट में था, उसी समय चक्रव्यूह की रचना की बातें सुना था। मैंने गर्भ में छह द्वारों तक युद्ध का वर्णन सुना। सातवें द्वार के युद्ध का जब वे वर्णन कर रहे थे तभी माँ को नींद आ गई और आगे मैं नहीं सुन सका। आप इस युद्ध का निमंत्रण स्वीकार कर लें, मैं इस युद्ध के लिए तैयार हूँ। तो अभिमन्यु ने बतलाया कि मैं छह द्वार तोड़ सकता हूँ, छह द्वार मैं पार कर सकता हूँ, इसीलिए आप युद्ध का आमंत्रण स्वीकार कर लें, मैं युद्ध करने के लिए जाऊंगा। अभिमन्यु के बहुत जोर देने पर युधिष्ठिर ने चक्रव्यूह भेदन का निमंत्रण स्वीकार कर लिया। हालांकि युधिष्ठिर उसको मना करते रहे कि नहीं, तुम बहुत कम उम्र के एक बच्चे हो, एक बालक हो, तुम्हें युद्ध भूमि में नहीं जाना है, लेकिन अभिमन्यु नहीं माना और उसने कहा कि मैं युद्ध के लिए तैयार हूँ, मैं युद्ध करने जाऊँगा। और अंततः कौरव दल के तरफ से आए हुए संदेश को वह स्वीकार कर लेते हैं। अभिमन्यु का रथ बाहर तैयार खड़ा था, वह तीव्र गति से रण क्षेत्र में जा पहुंचा। पांडव सेना हर्ष ध्वनि कर रही थी। अभिमन्यु का रथ चक्रव्यूह के द्वार पर जाकर खड़ा हो गया। जैसे ही अभिमन्यु रणभूमि पे पहुंचता है, सैनिकों का आत्मविश्वास बढ़ जाता है और अभिमन्यु का जय या महाराज युधिष्ठिर का जय, इस तरह से वे चिल्लाने लगते हैं। चक्रव्यूह का जो प्रथम द्वार था वहां पे अभिमन्यु का रथ जाकर खड़ा हो गया। अभिमन्यु ने भीम से कहा, यह चक्रव्यूह का पहला द्वार है। अभिमन्यु के साथ साथ पांडव के और जितने भाई थे, मतलब सिर्फ अर्जुन नहीं था और बाकी लोग थे, और भीम से अभिमन्यु ने कहा, महाराज जयद्रथ इस द्वार के सहायक हैं। पहला द्वार दिखाया, मैं इसका भेदन करता हूँ। तो पहला द्वार जो होता है वहीं से अंदर घुसने का रहता है, आप मेरे साथ आएँ। वो बोले कि आप मेरे साथ रहिएगा। यह कहकर अभिमन्यु जयद्रथ पर बाण से प्रहार किया और वह व्यूह भेद कर भीतर घुस गया। भीम के रथ को जयद्रथ ने वहीं रोक लिया। अभिमन्यु जयद्रथ पर बाण का प्रभाव करता है और प्रथम द्वार तोड़कर अंदर चला जाता है। भीम को वहीं रोक लिया जाता है, जयद्रथ उसको आगे नहीं बढ़ने देता है। दूसरे द्वार पर द्रोणाचार्य खड़े थे। एक द्वार के बाद दूसरा द्वार मिलता है, वहां पे द्रोणाचार्य खड़े थे। वे बाण चलाने ही वाले थे कि अभिमन्यु ने उनका धनुष काट दिया और तीव्र गति से आगे बढ़ गया। जैसे ही द्रोणाचार्य अपने धनुष से बाण चलाने वाले थे कि अभिमन्यु उसके धनुष को काट देता है और वहाँ से आगे निकल जाता है और तीसरे द्वार पर पहुँच जाता है, जहाँ पे तीसरे द्वार पे कर्ण खड़ा था। कर्ण को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि अकेला अभिमन्यु जयद्रथ और द्रोणाचार्य जैसे महारथियों को परास्त कर तीसरे द्वार तक कैसे आ पहुंचा। यह बात पे कर्ण को विश्वास नहीं हो रहा था। एक कम उम्र का बच्चा इतने बड़े महारथियों को परास्त करके तीसरे द्वार तक आ गया, उसे विश्वास नहीं हुआ। अभिमन्यु के बाणों से कर्ण भी कुछ देर के लिए अचेत से हो गए। इतना तेजी से वह युद्ध कर रहा था कि दूसरे महारथियों को मौका भी नहीं दे रहा था बाण चलाने के लिए। और तीसरे द्वार से वह आगे बढ़ जाता है, चौथे द्वार पे चला जाता है। चौथे द्वार पर द्रोणाचार्य का पुत्र अश्वत्थामा युद्ध के लिए तैयार खड़ा था। तब वहां पे पहुंच गया अश्वत्थामा के पास। अभिमन्यु के रण कौशल के सम्मुख अश्वत्थामा का भी वश न चला और वो भी उससे परास्त हो गया, वो भी उसको रोक नहीं सका। अभिमन्यु पांचवें द्वार की ओर बढ़ चला। दुर्योधन और दुशासन यह देखकर विचलित हो उठे। उन लोग डर गए कि ये क्या हो रहा है, दुर्योधन और दुशासन कि इतना एक कम उम्र का बालक जो है इतने द्वार को भेद कर इतना अंदर आ गया। कर्ण ने उनसे कहा कि हम अकेले इस बालक का सामना नहीं कर सकते, मतलब ये इतना फुर्तीला बालक है कि अकेले कोई भी एक इसका सामना नहीं कर सकते, इसीलिए हम सातों रथी इसे घेर कर मारेंगे। मतलब है कि हम सातों मिलकर एक साथ इस पे प्रहार करेंगे। चक्रव्यूह के भीतर न्याय और अन्याय का क्या प्रश्न, मतलब वह गलत चाल चलने की नीति बतला रहा है कि क्या फर्क पड़ता है यहाँ पे हम गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं, चक्रव्यूह के अंदर कौन देखता है। कर्ण की सलाह से दुर्योधन प्रसन्न हो उठा। दुर्योधन हमेशा अनीति का मार्ग अपनाता था, इसलिए वो खुश हो गया कि ऐसा ही किया जाए, गलत तरीके से मारना है तो गलत तरीके से मारा जाए। अब तक अभिमन्यु छठा द्वार पार कर चुका था। सभी रथियों ने उसे घेर लिया। तो जितने भी बड़े बड़े महारथी थे, योद्धा थे, सभी एक साथ मिलकर उसको घेर लिए। अभिमन्यु के सारथी ने उसे समझाया, यह अन्याय युद्ध है, कौरव अन्याय युद्ध पर तुले हैं, मैं रथ को तीव्र गति से लौटा ले चलता हूँ। हालांकि अभिमन्यु को उसके सारथी ने बतलाया कि इन लोग गलत कर रहे हैं, मैं जल्दी से आपको यहाँ से ले चलता हूँ। अभिमन्यु इस बात के लिए तैयार ना हुआ। उसने कहा, मैं युद्ध में पीठ नहीं दिखाऊंगा, तुम रथ को चक्र की तरह घुमाओ। अभिमन्यु किसी भी स्थिति में रण क्षेत्र से भागना नहीं चाहता था, इसीलिए उसने अपने सारथी को बतलाया कि ऐसा करना सही नहीं है, मैं किसी भी स्थिति में ऐसा नहीं करूंगा, आप जो है रथ को गोल गोल घुमाते रहिए, मैं युद्ध करता रहूंगा। इसी समय कर्ण ने शब्द घोष किया, मतलब वह जोर से बोला, मारो इसे, देखते क्या हो। सबको एक साथ बोला कि मारो, अब देखना नहीं है। अभिमन्यु पर चारों ओर से वान वर्षा होने लगी, सभी एक साथ उस पर हमला कर दिए। अभिमन्यु का शस्त्र संचालन देखते ही बनता था। उसका रथ चक्र की तरह सातों रथियों के बीच घूमने लगा। अभिमन्यु के प्रहार से कौरव योद्धा विचलित हो गए। तभी द्रोणाचार्य ने कहा, अभिमन्यु का कवच अभेद्य है, इसलिए इसके सिर पर प्रहार करना होगा और इसके अस्त्र छीन लेने होंगे।
कर्ण के शब्दघोष के साथ ही उस पर चारों तरफ से वान की बारिश होने लगी, लेकिन अभिमन्यु को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। इसके पीछे कारण यह था कि वह जो कवच पहना हुआ था उससे तीर उसके आर पार नहीं हो रहे थे। तो यह द्रोणाचार्य को पता चल गया कि इसका कवच इसने जो पहना है उस तीर से उसका कुछ भी फर्क पड़ने वाला नहीं है। इसीलिए कहा कि इस पे सिर, इसके सिर पे वार करना होगा तभी इसको कोई फर्क पड़ने वाला है। और इसके अस्त्र शस्त्र, इसके हाथ में जो भी अस्त्र है उसको किसी तरह से नष्ट कर दिया जाए, तभी इस पे हम लोग इसको वश कर सकते हैं, इससे जीत सकते हैं। यह बात गुरु द्रोणाचार्य ने बतलाया। उसके बाद उस घनघोर युद्ध के बीच अभिमन्यु के रथ का सारथी गिर पड़ा। अब यहाँ से अभिमन्यु का पतन शुरू हो जाता है। उसका सारथी रथ से गिर पड़ता है, घोड़े भी घायल होकर गिर पड़े। वीर बालक रथ से कूद पड़ा और जब उसका घोड़ा घायल हो गया तो वह रथ से नीचे कूद जाता है। कर्ण और द्रोणाचार्य ने रथ को नष्ट कर दिया और उसकी तलवार को काट दिया। उसके सभी अस्त्र शस्त्र को नष्ट करते गए वे लोग। फिर अभिमन्यु रथ का पहिया लेकर कौरव महारथियों पर टूट पड़ा। अश्वत्थामा ने पहिए को भी काट दिया। अब अभिमन्यु के पास कोई अस्त्र न बचा था। अंततः अभिमन्यु के पास जब कोई अस्त्र शस्त्र नहीं था तो वह रथ का पहिया लेकर सभी पे वार किया, लेकिन उसका पहिया भी नष्ट कर दिया गया। इस अवसर का लाभ उठाकर वह निहत्था हो चुका था, तो इस अवसर का लाभ उठाकर दुर्योधन पुत्र, दुर्योधन का पुत्र लक्ष्मण, यहाँ पे लक्ष्मण जो है दुर्योधन का पुत्र का नाम है, तो वह उसको निहत्था देखकर अभिमन्यु के सिर पर गदा फेंक कर प्रहार किया। अभिमन्यु घायल हो गया, उसके सिर पे चोट लगा, क्योंकि सिर पे कोई भी कवच नहीं पहना जा सकता है, तो उसके सिर पे लगा और वह घायल हो गया। पर उसने वही गदा उठाकर लक्ष्मण के सिर पे, सिर पर दे मारी और उसने जब उसको चोट लगा, घायल हो गया, तो वही गदा उठाकर वह लक्ष्मण के सिर पे मारा। निशाना अचूक था। अभिमन्यु और लक्ष्मण दोनों एक साथ अचेत हो गए और उनके प्राण निकल गए। तो दोनों ही, उन दोनों की मृत्यु हो जाती है वहाँ पे। इसी समय युद्ध समाप्त होने की शंख ध्वनि हुई। कौरवों को एक और अभिमन्यु के वध का हर्ष था तो दूसरी ओर लक्ष्मण की मृत्यु का शोक। जैसे ही अभिमन्यु को वीरगति प्राप्त होता है वैसे ही युद्ध समाप्ति का शंख बजता है। तो शंख बजने से युद्ध प्रारंभ होता था और शंख बजने से युद्ध का अंत होता था। तो युद्ध समाप्ति का शंख ध्वनि सुनाई दिया और कौरवों को जहां अभिमन्यु की मृत्यु की खुशी था वहीं पे लक्ष्मण की मृत्यु का दुख भी था। अभिमन्यु की मृत्यु का समाचार पाकर पांडव शोक में डूब गए, लेकिन अभिमन्यु के रण कौशल का तथा उसकी वीरता और पराक्रम का यशोगान सर्वत्र हो रहा था। अभिमन्यु को वीरगति प्राप्त होने से पांडव दल सभी शोक में डूब गए, बहुत दुखी हुए, लेकिन अभिमन्यु के पराक्रम का यशोगान सर्वत्र मतलब चारों तरफ होने लगा। अभिमन्यु ने जिस प्रकार युद्ध किया था उससे उसका सभी लोग तारीफ कर रहे थे, उसका यशोगान कर रहे थे। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है।
सबसे पहले यहाँ पे वन नंबर में शब्दार्थ एवं टिप्पणियाँ, यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, हिंदी और इंग्लिश में बतलाया हुआ है और इसमें और भी दिया है। शेष शब्दार्थ यहाँ पे दिया हुआ है, इसको एक बार पढ़कर जरूर याद कर लें। और इसमें क्वेश्चन नंबर टू उत्तर दीजिए, यह इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री जिसमें बतलाया है, बताओ किसने किससे कहा, इसको आप स्वयं भी बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में लिखो, इस पाठ के आधार पर अभिमन्यु का चरित्र चित्रण करो, मतलब अभिमन्यु के बारे में लिखना है। दुर्योधन, दुशासन और कर्ण के बारे में भी लिखने के लिए कहा गया है। और फाइव नंबर में भाषा अध्ययन, भाषा अध्ययन ग्रामेटिकल क्वेश्चन होता है, व्याकरण से संबंधित दिया हुआ है। यहाँ पे उपसर्ग और प्रत्यय, आप हिंदी ग्रामर में पढ़ेंगे। किसी शब्द का उपसर्ग में आगे वाला वर्ण जो होता है उसको उपसर्ग कहा जाता है, जैसे प्रबल में प्र ये दिया हुआ है। और प्रत्यय जो होता है किसी शब्द का अंतिम जो वर्ण होता है उसको प्रत्यय कहा जाता है, जैसे कि चिंतित में इत होता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे लिखे शब्दों में प्रयुक्त उपसर्ग और प्रत्यय छांटो, तो इसमें से कुछ उपसर्ग छांटना है और कुछ प्रत्यय छांटना है। तो इसका आगे मैं आंसर दे दूंगा। और क्वेश्चन नंबर टू में विलोम शब्द लिखो, तो यहाँ पे मैं इसका आंसर आगे मिलेगा। और थ्री नंबर में मुहावरों को अपने बनाए वाक्यों में प्रयुक्त करो, तो इसको वाक्य में प्रयुक्त करना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ। ये है चैप्टर नाइन का क्वेश्चन आंसर। दुर्योधन ने आचार्य द्रोण को क्या ताना मारा? दुर्योधन ने आचार्य द्रोण को ताना मारते हुए कहा, आचार्य, पांडव बहुत उग्र और प्रबल हो रहे हैं। युधिष्ठिर को पकड़ने की आपकी प्रतिज्ञा भी पूरी नहीं हुई। पांडवों के प्रति आपका स्नेह है, अन्यथा युधिष्ठिर को पकड़ना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं। द्रोणाचार्य क्षोभ से क्यों भर उठे? दुर्योधन की बात सुनकर द्रोणाचार्य क्षोभ से भर उठे। अगले दिन के लिए कौरवों ने क्या योजना बनाई? अगले दिन के लिए कौरवों ने चक्रव्यूह रचने की योजना बनाई। इसके अंतर्गत अर्जुन को युद्ध भूमि से दूर ले जाना था। युधिष्ठिर चक्रव्यूह भेदना नहीं जानता था, इसलिए कौरव उसे पकड़ने में सफल हो जाएंगे। युधिष्ठिर क्यों चिंतित हो उठे? कौरवों ने युधिष्ठिर को चक्रव्यूह के युद्ध का चुनौती भरा संदेश भेज दिया। वे चक्रव्यूह को भेदना नहीं जानते थे, अतः वे चिंतित हो उठे। अभिमन्यु कौन था? उसने युधिष्ठिर से क्या कहा? अभिमन्यु अर्जुन का पुत्र था। उसने युधिष्ठिर को प्रणाम किया और उनकी चिंता का कारण पूछा। कारण जानकर वह बोला, मैं चक्रव्यूह के छह द्वारों को भेद सकता हूँ, आप युद्ध का आमंत्रण स्वीकार कर लें। चक्रव्यूह के पहले द्वार पर कौन खड़ा था? उसने किसके रथ को वहीं रोक दिया? चक्रव्यूह के पहले द्वार पर जयद्रथ खड़ा था। उसने भीम के रथ को वहीं रोक दिया। कर्ण को किस बात पर आश्चर्य हुआ? कर्ण को इस बात पर आश्चर्य हुआ कि अकेला अभिमन्यु जयद्रथ और द्रोणाचार्य जैसे महारथियों को परास्त कर तीसरे द्वार तक कैसे आ पहुंचा। कर्ण ने दुर्योधन और दुशासन को क्या सलाह दी? कर्ण ने दुर्योधन और दुशासन को यह सलाह दिया कि हम अकेले इस बालक का सामना नहीं कर सकते, इसलिए हम सातों रथी इसे एक साथ घेर कर मारेंगे। चक्रव्यूह के भीतर न्याय और अन्याय का प्रश्न ही नहीं उठता। अभिमन्यु द्वारा किए गए युद्ध का वर्णन अपने शब्दों में करो। इस क्वेश्चन का आंसर थोड़ा सा बड़ा होगा क्योंकि अभिमन्यु के पूरे युद्ध का वर्णन करने के लिए कहा गया है, फिर भी मैंने इसको छोटा करने की कोशिश किया है। अभिमन्यु तीव्र गति से रण क्षेत्र में पहुंचा।
चक्रव्यूह के प्रथम द्वार पर जयद्रथ था। अभिमन्यु प्रथम द्वार भेद कर भीतर पहुंच गया। दूसरे द्वार पर द्रोणाचार्य भी उसे न रोक सके। तीसरे द्वार पर कर्ण उसके युद्ध पराक्रम को देखकर आश्चर्यचकित रह गया। चौथे द्वार पर अश्वत्थामा का भी वश न चला। पांचवा और छठा द्वार भी वह पार कर लिया। कौरव विचलित हो गए। कर्ण ने सातों रथियों को एक साथ उस पर हमला करने की अनैतिक सलाह दिया। इस अन्यायपूर्ण युद्ध को लड़ते हुए अभिमन्यु ने वीरगति को प्राप्त किया। अभिमन्यु और लक्ष्मण के प्राण कैसे निकले? रणभूमि में अभिमन्यु को निहत्था देखकर दुर्योधन पुत्र लक्ष्मण ने उसके सिर पर गदा फेंककर प्रहार किया। अभिमन्यु घायल हो गया, पर उसने वही गदा उठाकर लक्ष्मण के सिर पर दे मारी। दोनों एक साथ अचेत हो गए और उनके प्राण निकल गए। क्वेश्चन नंबर थ्री, बताओ किसने किससे कहा? तो यहाँ पे मैंने क्वेश्चन नहीं लिखा है, इसका डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है। द्रोणाचार्य ने दुर्योधन से, इस तरह से यहाँ से आप लिख सकते हैं इसका आंसर, और यहाँ पे शेष आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर फाइव, भाषा अध्ययन, जो व्याकरण से क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन में उपसर्ग और प्रत्यय छांटने के लिए कहा गया है। जैसे कि यहाँ पे अन्याय में अ उपसर्ग है, अधर्म में अ उपसर्ग है, योग्यता में त प्रत्यय है, प्रत्यय मतलब पीछे, पीछे में जो लगा हुआ वर्ण है उसको बतलाया जाता है, और प्रहार में प्र उपसर्ग है और चतुरता में त प्रत्यय है। आपको यह हिंदी व्याकरण में पढ़ने के लिए मिलेगा, आप वहाँ से पढ़कर जान सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर टू, विलोम शब्द लिखो या उसका उल्टा शब्द लिखने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पे विलोम शब्द लिख दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री, मुहावरों को वाक्य में प्रयुक्त करने के लिए कहा गया है। पीठ दिखाना, वीर योद्धा रणभूमि में कभी पीठ नहीं दिखाता। शोक में डूबना, दुखी हो जाना। अभिमन्यु का समाचार मिलते ही पांडव शोक में डूब गए। पीछा करना, पीछे लग जाना। अर्जुन त्रिगर्तों का ललकार पाकर उसका पीछा करने लगा। टूट पड़ना, हमला करना, सातों महारथी निहत्थे बालक पर टूट पड़े। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। इसी तरह का दूसरे भी सब्जेक्ट का वीडियो हमारे चैनल में आते रहता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।